मैं आज आपके साथ जो रेस्पी शेयर करने जा रही हूं वह बहुत हैल्दी एंड टेस्टी है तो चलिए शुरू करते हैं राइस पेपर रोल अच्छी लगे तो मेरी रेस्पी को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो यहाँ पर मैंने तीन तरह की चीजिए और इसको स्कुएड पीस कर लिये हैं चोटे चोटे आप चाहे तो इसको लंबा-लंबा यूँ रखें और इसको फाइन काट लेंगे यहां तीनों शिम्ला मिर्च हैं रेड यलो ग्रीन यालो ग्रीन ने और अन्यन यह लंबा-लंबा काट लिया अब इसको टेल मे साटे करेंगे प्यास साट हो गई है अब इसमें कैवेश डालेंगे और रेड येलो ग्रीन तीनों शिम्ला मिक्स डालेंगे और यहां पर ब्लेक पेपर लिया हुआ है पाउडर सास लिया है अब यहां पर रेड चली सास डाली है तारी अच्छी तरह से चीजे मिक्स कर लेंगे एक हागर और इसको ठंडा करने के लिए अलग रख देंगे चिली फ्लेक स्बी डाला है यहां पर राइस पेपर लिया हुआ है इसको पानी में अच्छे से डिप करके इसको जब तक सॉफ यहां भी हमारी ठंडी हो चुकी है अब इसके अंदर रखेंगे और चारो तरफ से इसको अच्छे से सील करेंगे जिससे फ्राइब करने में सब्जियां बाहर नहीं निकलें और बहुत केरफुली इसको करना है क्योंकि यह बहुत जल्दी फटता है सारी एक साथ तैयार कर लिए अब गैस की तरफ चलते हुआ यहां आल लिया हुआ इसको मैं सेलो फ्राइब कर रही हूँ आप चाहे तो जीट राइब करें यह हल्दी रेश्टी है इसलिए इसको सेलो फ्राइब री करेंगे और यह बहुत अच्छी है टेस्ट में देखिए यह हो गई है इसको निकाल लेंगे अब इसकी बढ़िया सी प्लेटिंग करेंगे अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए